Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT geography class 8 के एमसीक्यू। आज इसी क्रम में यहाँ पर आपका चैप्टर नंबर 5 है। यहाँ पर हम उद्योगों से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, उद्योग के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है। पहला है, उद्योग का संबंध आर्थिक गतिविधि से है जो कि वस्तुओं के उत्पादन, खनिजों के निष्कर्षण अथवा सेवाओं की व्यवस्था से संबंधित है। अगला है, उद्योगों का वर्गीकरण कच्चा माल, आकार और स्वामित्व के आधार पर किया जा सकता है। देखिए, पहला वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। उद्योग का जो संबंध है वो आपके आर्थिक गतिविधि से है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर वस्तुओं का उत्पादन भी होता है। जैसे आप देख पा रहे हैं लोहा और इस्पात उद्योग जो है ये वस्तु उत्पादन से संबंधित हैं। वहीं खनिजों के निष्कर्षण से संबंधित उद्योग आपका कोयला खनन है। सेवाओं से संबंधित उद्योग आपका परिवहन उद्योग है या पर्यटन उद्योग है, ये सेवाओं से संबंधित है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। उद्योगों का जो वर्गीकरण है वो कच्चा माल, आकार और स्वामित्व के आधार पर यह किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहाँ पर कोई भी कथन गलत नहीं है, तो आंसर होगा डी, ना तो एक गलत है और ना ही दूसरा। दूसरा प्रश्न है अब आपका, उद्योगों के वर्गीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद और चर्म उद्योग कृषि आधारित उद्योगों के उदाहरण हैं। सेकंड, अयस्क से निर्मित लोहा वन आधारित उद्योग का उत्पाद है। अगला है, समुद्री खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और मत्स्य तेल निर्माण समुद्र आधारित उद्योग के उदाहरण हैं। देखिए, जो आपके कृषि आधारित उद्योग होते हैं ये कच्चे माल के रूप में वनस्पति और जंतु आधारित उत्पादों का उपयोग करते हैं। तो इनसे खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद और चर्म उद्योग जो हैं ये इसी प्रकार के उद्योगों के उदाहरण हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। अयस्क से निर्मित लोहा जो है ये वन आधारित उद्योग नहीं है, बल्कि ये खनिज आधारित उद्योगों में आ जाता है। ये खनिज आधारित उद्योगों में आ जाता है, यानी खनिज आधारित उद्योग जो होते हैं वो प्राथमिक उद्योग होते हैं। ये खनिज अयस्कों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। तो यहाँ पर लोहा उद्योग जो है वो खनिज आधारित उद्योग है, ना कि वन आधारित उद्योग। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी गलत हो जाएगा। अगला है, समुद्री खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और मत्स्य तेल निर्माण समुद्र आधारित उद्योग के उदाहरण हैं। देखिए, समुद्र आधारित उद्योग जो हैं ये सागरों और महासागरों से प्राप्त उत्पादों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी सही है। वन आधारित उद्योग जो होते हैं ये वनों से प्राप्त उत्पाद का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। लुगदी, कागज, औषध रसायन, फर्नीचर और भवन निर्माण ये वनों से संबंधित उद्योग हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका सी, यानी केवल एक और सी, तीन।
तीसरा प्रश्न है अब आपका, आकार के आधार पर उद्योगों के वर्गीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, उद्योग के आकार का तात्पर्य निवेश की गई पूंजी की राशि, नियोजित लोगों की संख्या और उत्पादन की मात्रा से है। आकार के आधार पर उद्योगों को दो भागों में बांटा जा सकता है, कृषि आधारित उद्योग और बृहद आकार के उद्योग। देखिए, उद्योग का आकार जो होता है उसमें कितनी पूंजी इन्वेस्ट की गई है, उसमें कितने लोग काम कर रहे हैं और कितना प्रोडक्शन हो रहा है, इन सब के आधार पर तय होता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। आकार के आधार पर जो उद्योग हैं वो दो भागों में बांटे गए हैं, एक आपके लघु कुटीर उद्योग हैं यानी लघु उद्योग और दूसरे हैं आपके बृहद उद्योग। अब देखिए, जो कृषि आधारित उद्योग हैं ये लघु में भी आ जाते हैं और बृहद में भी आ जाते हैं। मान लीजिए जो आपकी मिश्रित कृषि है यानी मिश्रित खेती वगैरह होती है वो लघु आधारित उद्योग है। वहीं जो वाणिज्यिक कृषि होती है, रोपड़ कृषि जो होती है वो बृहद आकार के उद्योगों में आ जाती है, क्योंकि वहां पर जो रोपड़ कृषि की जाती है उनके नज़दीक ही वहां पर प्रोडक्शन हाउस वगैरह लगे होते हैं, तो वहां पर प्रोडक्शन भी होता है, तो वो बृहद आकार के उद्योगों में शामिल हो जाता है। तो यहाँ पर आप जान लीजिए आकार के आधार पर आपके दो प्रकार के उद्योग हैं, दो भागों में बांटे गए हैं, लघु उद्योग और बृहद आकार के उद्योग। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, केवल पहला वाला सही है, तो आंसर है तीसरे का ए। चौथा प्रश्न है अब आपका, स्वामित्व के आधार पर उद्योगों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही नहीं है? पहला है, निजी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन या तो एक व्यक्ति द्वारा या व्यक्तियों के समूह द्वारा किया जाता है। अगला है, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन सरकार और निजी फर्मों द्वारा होता है, जैसे हाल और सेल। अगला है, संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन राज्यों और व्यक्तियों अथवा व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है। अगला है यहाँ पर सहकारी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों या पूर्तिकारों या कामगारों अथवा दोनों द्वारा होता है। देखिए, निजी क्षेत्र के जो उद्योग होते हैं तो उनमें आप देखेंगे उनका स्वामित्व और संचालन जो होता है किसी इंडिविजुअल व्यक्ति या इंडिविजुअल फर्म के पास होता है। जैसे आपका रिलायंस हुआ तो ये इसी निजी उद्योग है, तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों को पीएसयू कहा जाता है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकन। तो इनका जो स्वामित्व होता है और संचालन होता है वो गवर्नमेंट के द्वारा होता है, निजी फर्मों की इसमें कोई जगह नहीं होती है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। जैसे हाल का मतलब है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, सेल का मतलब है steel authority of India limited है, तो ये पूरी तरह से सरकार इनका संचालन करती है। तो यहाँ पर आपका बी वाला ऑप्शन जो है गलत हो जाएगा। जो आपके संयुक्त क्षेत्र के उद्यम होते हैं तो इनका स्वामित्व और संचालन राज्यों के पास और व्यक्तियों या फिर व्यक्तियों के समूह के द्वारा ये होता है। यानी आपके यहाँ जो मारुति उद्योग लिमिटेड स्थापित किया गया था वो संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का एक उदाहरण था। तो यहाँ पर आपका सी वाला कथन भी सही है। सहकारी क्षेत्र के जो उद्योग हैं तो इनका स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों या पूर्तिकारों, कामगारों या फिर दोनों के द्वारा होता है। जैसे आपका अमूल है, अमूल यानी कि आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड है, सुधा डेयरी है, ये आपके सहकारी उपक्रम के उदाहरण हैं। तो यहाँ पर आपका डी वाला कथन भी सही है। यहाँ पर गलत वाला कथन जो है आपका वो बी वाला है, तो चौथे का आंसर है आपका बी। पांचवा प्रश्न है अब आपका, उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक निम्न में से कौन से हैं? कच्चा माल, श्रम, पूंजी, परिवहन, बाजार, संचार। देखिए यहाँ पर ये सभी कारक जो हैं किसी उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करने के लिए काफ़ी हैं। यानी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कच्चा माल उपलब्ध होना चाहिए, जो लोग वहाँ पर काम करने वाले हैं वो उपलब्ध होने चाहिए। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा होनी चाहिए, यानी कच्चा माल लाने के लिए और बने हुए माल को बाजार तक पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए। हम जो उत्पाद बना के तैयार कर रहे हैं उसका आसपास में बाजार भी होना चाहिए। भाई कोई खरीदारी भी तो होगा तभी तो हम बनाएंगे, खरीदारी नहीं होगा तो बनाने का क्या मतलब है। इसके अलावा संचार होना चाहिए, यानी कनेक्टिविटी होनी चाहिए। कनेक्टिविटी आज की डेट में तो कनेक्टिविटी इंटरनेट से है, फ़ोन कॉल से है, तो ये सब संचार के साधन हैं, तो ये सब चीज़ें इसमें आ जाती हैं। इसके अलावा विद्युत है, भूमि है, ये भी इसमें शामिल है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा आपका डी, यानी कि उपरोक्त सभी। छठवां प्रश्न है अब आपका, औद्योगिक तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, ये आपको बताना है। पहला है, औद्योगिक तंत्र में निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल है। अगला है, निवेश में कच्चे माल, श्रम और भूमि की लागत, जल की उपलब्धता, परिवहन, विद्युत और अन्य अवसंरचना शामिल है। प्रक्रम में बाजार तक पहुंच, विपणन और विज्ञापन आदि शामिल हैं। अगला है, निर्गत अंतिम उत्पाद और इससे अर्जित आय है। देखिए औद्योगिक तंत्र की जो प्रक्रिया है उसमें आपका निवेश है, प्रक्रम यानी प्रोसेस है और आउटपुट है, निर्गत। ठीक है, तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही है। जो निवेश है, निवेश के रूप में आपका कच्चा माल आ जाता है, श्रम और भूमि की लागत आ जाती है, जल की उपलब्धता शामिल है इसमें, परिवहन, विद्युत और अन्य अवसंरचना जो है वो आपके निवेश में शामिल हो जाती है। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन बिल्कुल सही है। आपका जो प्रक्रम है, प्रक्रम में कई तरह के क्रियाकलाप शामिल हैं जो कच्चे माल को परिष्कृत माल में परिवर्तित करते हैं। तो यहाँ पर आपका सी वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है बाजार तक पहुंच, विपणन यानी मार्केटिंग और विज्ञापन आदि शामिल है, नहीं, इसमें कच्चे माल को परिष्कृत माल में बदला जाता है प्रक्रम में। तो यहाँ पर आपका सी वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। निर्गत का मतलब है आउटपुट, अंतिम उत्पाद के रूप में या अर्जित आय के रूप में आपका जो है आउटपुट मिलता है। तो यहाँ पर आपका डी वाला कथन सही है। यहाँ पर केवल आपका सी वाला कथन गलत है, तो यहाँ पर आंसर है सिक्स का सी। सातवां प्रश्न है अब आपका, औद्योगिक प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, औद्योगिक प्रदेश का विकास तब होता है जब कई तरह के उद्योग एक दूसरे के निकट स्थित होते हैं और वे अपनी निकटता का लाभ आपस में बांटते हैं।
विश्व के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, पूर्वी अफ्रीका, पश्चिमी और मध्य यूरोप, पूर्वी यूरोप और पूर्वी एशिया हैं। देखिए, औद्योगिक प्रदेश जो होता है वहां पर एक से ज़्यादा उद्योग स्थापित होते हैं और ये सभी उद्योग जो हैं आपस में अपनी निकटता का लाभ भी उठाते हैं। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं, मान लीजिए आपका लौह इस्पात उद्योग का कारखाना लगा हुआ है। अब उसी के बगल में दूसरा कारखाना जो है वो किसका खुल जाता है, जो आपकी जो चादरें बनती हैं, टीन की चादरें बनती हैं, उसका कारखाना खुल जाता है। उसी के बगल में एक कारखाना खुल जाता है किसका, जो लोहे के कलपुर्जे वगैरह बनते हैं, मशीनरी बनती है, उसका खुल जाता है। तो क्या हो रहा है, यानी ये सब जो उद्योग स्थापित हुए हैं, जो फैक्ट्रियां स्थापित हुई हैं, ये अपनी निकटता का लाभ उठा रही हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। विश्व के प्रमुख औद्योगिक प्रदेशों की बात की जाए तो यहाँ पर नाम आ रहा है पहला पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, इसके अलावा पूर्वी अफ्रीका आ रहा है। देखिए, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी अफ्रीका को अगर आप अपने मैप पर देखेंगे तो और इनके बारे में थोड़ा जानकारी एकत्रित करेंगे तो ये पाएंगे कि यहाँ पर कोई किसी प्रकार का औद्योगिक प्रदेश नहीं है। खास करके पूर्वी अफ्रीका तो एक गरीब प्रदेश है, यहाँ पर कोई भी औद्योगिक प्रदेश आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसी तरह से पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में भी आपको कोई औद्योगिक प्रदेश देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में तो आपको औद्योगिक प्रदेश देखने को मिलेगा, लेकिन पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में नहीं मिलेगा। जबकि जो आपका पश्चिमी और मध्य यूरोप है, पूर्वी यूरोप है और पूर्वी एशिया, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो इस हिसाब से आपके, क्योंकि यहाँ पर दो ऑप्शन जो है इसमें गलत हैं, तो आपका सेकंड वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर सही आंसर है आपका केवल एक। आठवां प्रश्न है अब आपका, निम्न में से कौन सा भारत का औद्योगिक प्रदेश नहीं है, ये आपको बताना है। मुंबई पुणे समूह, कुल्लू मनाली समूह, हुगली प्रदेश, छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश, गुड़गांव दिल्ली मेरठ औद्योगिक प्रदेश, बुंदेलखंड औद्योगिक प्रदेश। देखिए यहाँ पर आपका जो मुंबई पुणे समूह है ये भी आपका एक औद्योगिक प्रदेश है। कुल्लू मनाली जो वाला जो है ये पर्यटन प्रदेश है, ये आपका औद्योगिक प्रदेश नहीं है बल्कि ये पर्यटन गतिविधि से संबंधित प्रदेश है, यानी यहाँ पे पर्यटन गतिविधियां यहाँ पर होती हैं, औद्योगिक प्रदेश में ये नहीं आता है। हुगली प्रदेश भी इसमें आ जाता है, छोटा नागपुर का प्रदेश भी आ जाता है, गुड़गांव दिल्ली मेरठ यानी जिसको एनसीआर रीजन कहते हैं ये भी इसमें आ जाता है। बुंदेलखंड भी नहीं है। देखिए बुंदेलखंड भी एक पिछड़ा हुआ इलाका है और बुंदेलखंड में किसी प्रकार का कोई औद्योगिक कारखाना स्थापित नहीं है, तो ये औद्योगिक प्रदेश नहीं है। तो यहाँ पर जो आपके औद्योगिक प्रदेश नहीं है वो आपका दूसरा और छठवां, तो यहाँ पर सही आंसर है आपका आठवें का बी, केवल दो और छह औद्योगिक प्रदेश नहीं है। नौवां प्रश्न है अब आपका, भोपाल औद्योगिक दुर्घटना कब घटित हुई थी? दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी, जून उन्नीस सौ चौरासी, सितंबर उन्नीस सौ पचासी, जुलाई उन्नीस सौ पचासी। भोपाल में तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को लगभग रात के साढ़े बारह बजे घटना घटित हुई थी और अब तक के इतिहास की सबसे त्रासदपूर्ण औद्योगिक दुर्घटना इसको माना जाता है। यह एक प्रौद्योगिकी दुर्घटना थी जिसमें यूनियन कार्बाइड के कीटनाशकी कारखाने से हाइड्रोजन साइनाइड और एक प्रतिक्रियाशील उत्पाद था जिसको मिथाइल आइसोसाइनाइड के नाम से जाना जाता है, ये यहाँ से रिसाव हो गया था इसका। इसके रिसाव की वजह से लगभग चालीस हजार व्यक्तियों की मौत हुई थी। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका पहला वाला, यानी दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी।
दसवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किन उद्योगों को सनराइज उद्योग कहा जाता है? सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग, शिक्षा से संबंधित उद्योग, चिकित्सा उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, ऑटोमोबाइल उद्योग। देखिए, उभरते हुए उद्योग सनराइज उद्योग के नाम से भी जाने जाते हैं। इसमें आपका सूचना प्रौद्योगिकी आ जाता है, इसमें आपका स्वास्थ्य जो चिकित्सा उद्योग है ये भी इसमें आ जाता है। इसके अलावा इसमें जो शामिल हैं, यानी कि इसमें आपका जो शिक्षा से संबंधित उद्योग भी शामिल है, सूती वस्त्र उद्योग और ऑटोमोबाइल उद्योग इसमें नहीं आते हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर है आपका दसवें का सी वाला, केवल एक, दो और तीन। ग्यारहवां प्रश्न है अब आपका, लोहा इस्पात उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होते हैं लौह अयस्क, कोयला, बॉक्साइट, चूना पत्थर। देखिए, लोहा इस्पात उद्योग में लौह अयस्क तो प्राइमरी इसकी जरूरत पड़ती है, प्राइमरी उत्पाद है यहाँ पर। इसके अलावा कोयले की भी आवश्यकता पड़ती है इसको गलाने के लिए। बॉक्साइट जो है ये एल्यूमिनियम का अयस्क है, यानी कि ये एल्यूमिनियम का अयस्क है ना कि लोहे का। इसके अलावा जो अशुद्धियां होती हैं लौह अयस्क में उसको दूर करने के लिए इसमें चूना पत्थर मिलाया जाता है। तो यहाँ पर लौह इस्पात उद्योग में आपको लौह अयस्क, कोयला और चूना पत्थर इन तीनों की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है ग्यारहवें का ए वाला, केवल एक, दो और चार। बारहवां प्रश्न है अब आपका, देश के विभिन्न इस्पात उत्पादक केंद्र और राज्यों के संदर्भ में सूची एक को सूची दो से सुमिलित कीजिए और आपको बताना है यहाँ पर सही आंसर कौन सा है। जमशेदपुर, देखिए जमशेदपुर जो है आपके झारखंड राज्य में स्थित है। इसके बाद आपका अगला आ जाता है, यह है बर्नपुर। बर्नपुर जो है आपका, ये आपका पश्चिम बंगाल में स्थित है। भद्रावती जो है, ये आपका भद्रावती जो पड़ता है ये कर्नाटका में पड़ता है। इसके अलावा जो सलेम बचा हुआ है, सलेम आपका जो है ये तमिलनाडु में है। तो यहां पर आपका जो सही आंसर है आपका वो है आपका डी वाला, बारहवें का डी, यानी ए का दूसरा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का तीसरा। तेरहवां प्रश्न है अब आपका, देश के विभिन्न इस्पात उत्पादक केंद्र और राज्यों के संदर्भ में सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। यहाँ पे फिर से वही उद्योगों के स्थान दिए हुए हैं और आपको राज्यों से मिलाना है। तो आपका पहला स्थान है यहाँ पर बोकारो। बोकारो जो है ये झारखंड में पड़ता है। इसके बाद अगला वाला जो है यहाँ पर ये है भिलाई। भिलाई देखिए, भिलाई जो है ये छत्तीसगढ़ में है। इसके बाद आपका अगला वाला जो आता है ये आता है दुर्गापुर। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसके बाद अगला जो आपका बचा हुआ है यह है राउरकेला। राउरकेला जो है ओडिशा में है। तो आपका सही आंसर है यहां पर बी वाला, यानी कि ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का तीसरा। चौदहवां प्रश्न है अब आपका, भारत में सर्वप्रथम लौह इस्पात कारखाना कहां स्थापित किया गया था? पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, झारखंड, कर्नाटक। भारत में सर्वप्रथम लौह इस्पात कारखाना 1907 में झारखंड में स्थापित किया गया और ये कारखाना था आपका टिस्को वाला, यानी जिसको हम Tata iron and steel company limited के नाम से जानते हैं, इसकी पहले स्थापना की गई थी, यानी एक निजी स्वामित्व का ये कारखाना था। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है चौदहवें का सी वाला।
पंद्रहवां प्रश्न है अब आपका, Tata iron and steel company TISCO के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है। पहला है, झारखंड में यह दामोदर और कोयल नदियों के संगम के समीप साकची में स्थित है। अगला है, टिस्को को झरिया कोयला क्षेत्रों से कोयला और ओडिशा तथा छत्तीसगढ़ से लौह अयस्क, चूना पत्थर, डोलोमाइट और मैग्नीज प्राप्त होता है। देखिए, ये जो कारखाना है ये झारखंड में स्वर्ण रेखा और खरकई नदियों के संगम पर स्थित है। स्वर्ण रेखा और दूसरी नदी है खरकई, तो इनके संगम पर ये स्थित है, ना कि ये दामोदर और कोयल पर। तो यहाँ पर आपका पहला वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। साकची नगर जिसमें स्थापित किया गया था, वर्तमान में उसका नाम जो है जमशेदपुर है। और जमशेदपुर नाम जो है, क्योंकि इसकी स्थापना जो थी जमशेदजी टाटा ने की थी, तो उन्हीं के नाम पर इसका नाम रख दिया गया जमशेदपुर। तो यहाँ पर आपका पहला वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। टिस्को को जो है झरिया कोयला क्षेत्रों से कोयला मिलता है। इसके अलावा ओडिशा और छत्तीसगढ़ से लौह अयस्क, चूना पत्थर, डोलोमाइट और मैग्नीज प्राप्त होता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, तो यहाँ पर केवल पहला वाला असत्य है, तो आंसर है आपका ए, केवल एक। सोलहवां प्रश्न है अब आपका, संयुक्त राज्य अमेरिका के महत्वपूर्ण इस्पात नगर पिट्सबर्ग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, कोयला पिट्सबर्ग में ही उपलब्ध है, जबकि लौह अयस्क मिनेसोटा की लोहे की खानों से प्राप्त होता है। अगला है, मिनेसोटा की खानों और पिट्सबर्ग के बीच नौ परिवहन का सर्वोत्तम मार्ग ग्रेट लेक्स जलमार्ग आता है। अगला है, ओहियो, मोनोगहेला और एलगनी नदियों से पर्याप्त जल प्राप्त होता है। देखिए, बात की जाए पिट्सबर्ग की, तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका का एक महत्वपूर्ण इस्पात नगर है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है कि कोयला पिट्सबर्ग में ही यहाँ पर उपलब्ध है, जबकि लौह अयस्क जो है ये मिनेसोटा की जो लोहे की खानें हैं यहाँ से प्राप्त होता है। पिट्सबर्ग जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका के पेनिसिल्वेनिया राज्य में स्थित है। मिनेसोटा की जो खान है और पिट्सबर्ग के बीच की जो दूरी है लगभग 1500 किलोमीटर की दूरी है। हालांकि फिर भी यहाँ पर नौ परिवहन जो सबसे सस्ता साधन है, नौ परिवहन के लिए यहाँ पर जो ग्रेट लेक्स हैं ये जलमार्ग उपलब्ध करवाती हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ की नदियों के बारे में, कई बार इन नदियों का नाम पूछा गया है। जो आपका पिट्सबर्ग नगर है ये किन नदियों से घिरा हुआ है? ये ओहियो, मोनोगहेला और एलगनी नदियों से ये घिरा हुआ है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर आपके तीनों ही कथन सही हैं। तो यहाँ पर आंसर है आपका डी, उपरोक्त सभी। सत्रहवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से कौन से प्राकृतिक रेशे हैं? ऊन, रेयान, सिल्क, कपास। देखिए प्राकृतिक रेशे यहाँ पर हैं, आपका ऊन है यहाँ पर, सिल्क है, कपास है, ये आपके प्राकृतिक रेशे हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो रेयान है ये मानव निर्मित रेशा है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका सत्रह में का बी, एक, तीन और चार।
अठारहवां प्रश्न है अब आपका, निम्न में से कौन सा मानव निर्मित रेशा नहीं है? नायलॉन, पॉलिएस्टर, लिनन, एक्रिलिक। देखिए यहाँ पर नायलॉन, पॉलिस्टर और आपका एक्रिलिक, रेयन ये सब मानव निर्मित रेशे हैं, जबकि लिनन एक प्राकृतिक रेशा है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है अठारहवें का सी वाला। उन्नीसवां प्रश्न है अब आपका, देश का प्रथम वस्त्र उद्योग कहां पर स्थापित किया गया था? सूरत, अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता। देखिए देश में प्रथम वस्त्र उद्योग 1818 ईस्वी में कोलकाता के जो फोर्ट गैलिस्टर है इसके समीप ही स्थापित हुआ था। हालांकि यह कुछ समय बाद बंद हो गया था। तो यहाँ पर जब भी ये पूछा गया जाएगा कि प्रथम वस्त्र उद्योग कहाँ स्थापित हुआ है तो आप कोलकाता आंसर लगाएंगे। तो यहाँ पर उन्नीसवें का आंसर है डी। बीसवां प्रश्न है अब आपका, देश में पहली सफल यंत्रीकृत वस्त्र मिल कहाँ स्थापित की गई? मुंबई, सूरत, अहमदाबाद, कोलकाता। देखिए देश में पहली सफल यंत्रीकृत वस्त्र मिल अठारह सौ चौवन में मुंबई में स्थापित की गई। तो यहाँ पर आपका बीसवें का सही आंसर है ए वाला। अब देखिए थोड़ा सा एक बात का ध्यान देना है आपको, जब भी ये पूछा जाए आपसे कि देश का पहला जो वस्त्र उद्योग है कहाँ स्थापित हुआ है तो कोलकाता का आंसर लगाएंगे, और जब ये लिखा हो कि पहला सफल तब आप मुंबई का आंसर लगाएंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको। तो यहाँ पर बीसवें का आंसर है आपका ए वाला। इक्कीसवां प्रश्न है अब आपका, निम्न में से किसे भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? सूरत, कलकत्ता, अहमदाबाद, तमिलनाडु। देखिए यहाँ पर अहमदाबाद जो है ये गुजरात में साबरमती नदी के तट पर स्थित है और अठारह सौ उनसठ में 1859 में यहाँ पर पहली सूती मिल स्थापित हुई थी। तो अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है क्योंकि मैनचेस्टर जो है वो इंग्लैंड का एक शहर है और मैनचेस्टर अपनी एक औद्योगिक क्रांति के लिए फेमस है, खास करके वस्त्र उत्पादन के लिए। तो इसलिए मैनचेस्टर की संज्ञा दी जाती है। यानी कोई शहर जो है मान लीजिए वस्त्र का उत्पादन सबसे ज़्यादा कर रहा है तो उसको मैनचेस्टर की संज्ञा दी जाती है। तो मैनचेस्टर एक इंग्लैंड का शहर है। तो यहाँ पर इक्कीसवें का सही आंसर है आपका सी वाला। बाईसवां प्रश्न है अब आपका, निम्न में से कौन सा शहर जापान का मैनचेस्टर या मानचेस्टर के नाम से जाना जाता है? Tokyo, Osaka, Yokohama, Nagasaki. देखिए ओसाका जो है इसको जापान का मैनचेस्टर के नाम से जाना जाता है क्योंकि यह जापान का एक महत्वपूर्ण वस्त्र निर्माण केंद्र है। ओसाका में सूती वस्त्र उद्योग का विकास बहुत सारे भौगोलिक कारणों की वजह से हुआ है। तो यहाँ पर बाईसवें का आंसर है आपका बी वाला। तेईसवां प्रश्न है अब आपका, जापान के महत्वपूर्ण वस्त्र निर्माण केंद्र ओसाका के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, टोन नदी ओसाका के मिलों के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध करवाती है। ओसाका का वस्त्र उद्योग पूर्णतः आयातित कच्चे मालों के ऊपर निर्भर है। अगला है, कपास मिस्र, भारत, चीन और यूएसए से आयात की जाती है।
देखिए जो ओसाका है ये इसके मिलों के लिए योडो नदी से पानी आता है, ना कि टोन नदी से। यानी ओसाका में योडो नदी बहती है, तो योडो नदी जो है वो ओसाका की मिलों के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध कराती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। जापान में जो है कपास का उत्पादन नहीं होता है, इसलिए जापान क्या करता है, कच्चे माल को आयात करता है। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन बिल्कुल सही है, ये बात आपको याद रखनी है। तो ये कपास जो है मिस्र, भारत, चीन और यूएसए से आयात की जाती है। तो यहाँ पर आपका सी वाला ऑप्शन भी सही है। यहाँ पर आपका केवल दो और तीन कथन सही है, तो आंसर है आपका सी, केवल दो और तीन। चौबीसवां प्रश्न है आपका, फोर्ट गैलिस्टर अवस्थित है तमिलनाडु में, कैलिफोर्निया में, गुजरात में, पश्चिम बंगाल में। देखिए फोर्ट गैलिस्टर आपका पश्चिम बंगाल में पड़ता है और यहीं पर पहली सूती वस्त्र मिल स्थापित की गई थी सन 1818 में। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है चौबीसवें का डी वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।